Hello friends, welcome back to Senty Roy channel. मैं हूं आपका दोस्त senty roy. तो गाइस, आज मैं फिर से आप लोगों के लिए बहुत अमेजिंग वीडियो लेके आया हूं। आज के मेरे वीडियो का सब्जेक्ट है instant photo effect mockup file. आज मैं आप लोगों को एक mockup फाइल प्रोवाइड करने वाला हूं जिसके अंदर आप इंस्टेंट इफेक्ट दे सकते हैं फोटो के अंदर, यानी मल्टीपल फ्रेम रहेंगे, उसमें या तो एक फ़ोटो का आपका इफेक्ट रहेगा या तो फिर मल्टीपल फ्रेम के अंदर मल्टीपल फ़ोटो भी डाल सकते हो आप। जैसा आपको एडिट करना है बिल्कुल वैसा आप कर सकते हो। मैं आपको इसके अंदर स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को आप पूरा जरूर वॉच करें। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon आप जरूर दबाएं और प्लीज़ एक लाइक जरूर करें। लाइक करने से कुछ नहीं जाता, हम लोग बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, आप लोगों के लिए ही बनाते हैं। आप लोग मेरे चैनल पर आते हैं, आप लोग डाउनलोड करते हैं, डाउनलोड करके चले जाते हैं और भूल जाते हैं, लेकिन प्लीज़ एक लाइक करने से आपको कुछ नहीं जाएगा, तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। तो गाइस, हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधा चलते हैं अपने सब्जेक्ट की तरफ।
तो गाइस, वीडियो चालू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं और अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon जरूर दबाएं। bell icon दबाते के टाइम पे आपसे ऑल का ऑप्शन आता है तो आप उस पर ऑल पे प्रेस कर दें। इससे होगा ये कि आने वाले फ्यूचर के मेरे जितने भी वीडियो हैं उसका notification आपके पास बिल्कुल सही टाइम पे पहुंच जाएगा और आप मेरे वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे। डेफिनेटली आप कुछ ना कुछ सीखेंगे ही, कुछ ना कुछ आपको मेरे वीडियो में मिलेगा ही डाउनलोड करने के लिए, जिससे कि आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। और आप लोगों को मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, अगर किसी को भी किसी भी टाइप की अगर सॉफ्टवेयर बाय करना है बहुत ही चीप प्राइस में, जैसे कि वीडियो मिक्सिंग से रिलेटेड सॉफ्टवेयर या तो फिर फोटो एल्बम से रिलेटेड उसकी PSD फाइल या तो कोई उसके सॉफ्टवेयर या कोई अदर टाइप का सॉफ्टवेयर, तो स्क्रीन में दिए हुए नंबर से आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सअप का नंबर है, आप सिर्फ मेरे से व्हाट्सअप के थ्रू ही कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट करके आप मेरे से किसी भी सॉफ्टवेयर की जानकारी ले सकते हैं, कोई भी सॉफ्टवेयर बाय कर सकते हैं बहुत ही चीप प्राइस में। तो गाइस, वीडियो शुरू करते हैं।
तो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं डेस्कटॉप में मैंने एक विनरार की फाइल रखी है। यही विनरार की फाइल आपको करनी है डाउनलोड। सबसे पहले डाउनलोड करने से पहले मैं आपको इसका साइज़ चेक करवा दूं। इसका साइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं 105 एमबी की फाइल है। 105 एमबी की फाइल आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं मोबाइल से, कंप्यूटर से, टैबलेट से, लैपटॉप से या फिर किसी अलग डिवाइस से। डाउनलोड करके आप अपने कंप्यूटर मूव करेंगे जहाँ पे भी आपको काम करना है। तो मान लेते हैं कि आपने इसको डाउनलोड कर लिया। डाउनलोड करने के बाद ये विनरार की फाइल है, इसको आपको करना होगा एक्सट्रैक्ट। एक्सट्रैक्ट करने के लिए आप इसके ऊपर करेंगे डबल क्लिक। डबल क्लिक करते के साथ ही आपके पास आएगा ये वाला पैनल। इस पैनल में यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सट्रैक्ट टू, आप इसको यहाँ पे प्रेस करेंगे। जैसे आप इसको प्रेस करते हैं तो आपको ये छोटा सा पैनल आ जाएगा। इस पैनल में ये आपसे पूछ रहा है जो फाइल आप अभी एक्सट्रैक्ट करने जा रहे हैं वो फाइल अगर आपको किसी दूसरे लोकेशन में एक्सट्रैक्ट करनी है, जैसे कि C drive, D drive, E drive, F drive या फिर किसी फोल्डर में, तो यहाँ से आप अपना लोकेशन सेलेक्ट करके यहाँ से आप इसको ओके करेंगे। लेकिन मैं अपने केस में इसको डेस्कटॉप के ऊपर ही इसको एक्सट्रैक्ट करूँगा, तो मैं यहाँ से डायरेक्ट इसको ओके कर रहा हूँ। ये मैंने ओके कर दिया। यहाँ पे मेरी फाइल अभी एक्सट्रैक्ट हो रही है, आप देख सकते हैं। इवन मेरी फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। एक्सट्रैक्ट होने के बाद मैं अपने इस डैशबोर्ड को यहाँ से कर देता हूँ बंद। मैंने बंद कर दिया।
और जो फाइल मेरी एक्सट्रैक्ट होकर आई है उसको उठा के रख लेता हूँ मैं यहाँ पर। मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ये विनरार की फाइल तो वो है जो कि आप मेरे दिए हुए लिंक से डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद जब आप इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे तो आपके पास ये वाला फोल्डर आ जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको फोल्डर के अंदर लेके जा रहा हूँ। फोल्डर के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टार्टिंग में आपको गूगल क्रोम के तीन यूआरएल दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पर आपको एक सैंपल दिखाई दे रहा है और एक PSD फाइल दिखाई दे रही है। यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मल्टीपल फ्रेम है, आपको मैंने वीडियो के अंदर शो भी किया था मल्टीपल फ्रेम के अंदर। मल्टीपल फ्रेम के अंदर आप एक ही फोटो भी डाल सकते हो, जैसे कि यहाँ पर एक डेमो दिया हुआ है, या तो फिर मल्टीपल फोटो भी डाल सकते हो। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे जो तीन यूआरएल दिए हुए हैं ये मेरी वेबसाइट की यूआरएल है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं या तो फिर मेरे पुराने यूज़र हैं, अगर आपने अभी तक मेरी वेबसाइट को विजिट नहीं किया है तो ये तीनों लिंक मेरी वेबसाइट के हैं। आप एक एक करके इन यूआरएल के ऊपर क्लिक करें और आप मेरी वेबसाइट विजिट कर जाएंगे। वहाँ पे आपको अनलिमिटेड चीज़ें मिलेंगी फ्री में डाउनलोड करने के लिए। काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर, काफ़ी सारे प्रीसेट, एक्शन फाइल, आप ग्रेडियंट्स वगैरह या फोटोशॉप से फोटोशॉप से रिसोर्स फाइलें वगैरह, काफ़ी कुछ आपको वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी जो हम लोग का सब्जेक्ट है वो है ये वाली PSD फाइल। इसको यूज़ करने के लिए आप फोटोशॉप C S four, C S five और सी एस सिक्स यूज़ कर सकते हैं और सी सी के सारे वर्जन। मेरे पास यहाँ पे फोटोशॉप सी एस सिक्स ओपन करके रखा हुआ है, तो मैं सी एस सिक्स के अंदर आपको काम करके दिखाऊंगा। तो मैं इस वाली PSD फाइल को ऐसे ड्रैग कर रहा हूँ, ड्रैग करके मैं लेके जा रहा हूँ फोटोशॉप के अंदर। यहाँ पे मैं इसको छोड़ देता हूँ, यहाँ पे मैंने इसको छोड़ दिया। छोड़ने के बाद आपके पास भी बिल्कुल सेम टू सेम ऐसी PSD खुल जाएगी। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपके पास चार पाँच फ्रेम आ गए हैं लिखे हुए। यहाँ पे कुछ बैकग्राउंड से, अगर मैं बैकग्राउंड हटाता हूँ तो बैकग्राउंड हट गया। यहाँ पे आप इसको हटाएंगे तो फ्रेम हट गया, ये आपका पूरा फ्रेम ही हट जाता है, यहाँ से आपकी फ़ोटो आ जाती है फिर से। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे अपनी फ़ोटो लगानी है। कैसे लगानी है, लेयर पे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ your image. तो यहाँ पे आपको डबल क्लिक करना होगा। डबल क्लिक करने के बाद आपके पास आएगा ये वाला एरर। इस एरर में आप उसको ओके करेंगे। जैसे आप इसको ओके करते हैं तो आपके पास एक ये डार्क शीट खुल गई है। ये डार्क शीट में आपको अपनी इमेज को पेस्ट करना है। तो यहाँ पे मैं अपनी इमेज को एक कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। वैसे तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, फाइल पे गए, ओपन किया और ओपन करने के बाद आपको जो भी फ़ोटो लगानी है आप अपनी वो फ़ोटो लगाएंगे। लेकिन जो मेरा स्टाइल है, मैं जाता हूँ फाइल पे, फाइल पे जाने के बाद प्लेस पे जाता हूँ। इससे होता क्या है, फाइल पे जाने के बाद प्लेस के बाद इससे ये होता है कि आप अपनी जब फोटो को ओपन करेंगे वो ऑटोमेटिकली उसी शीट के ऊपर चली जाएगी, आपको कॉपी पेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जिससे कि आपका टाइम बचेगा। तो यहाँ से मैं अपनी कोई सी भी डेमो की पिक्चर को ओपन कर लेता हूँ। आप अपनी पिक्चर को यहाँ पे ओपन करेंगे, ठीक है गाइस। तो यहाँ से मैं कोई सी भी अपनी डेमो की पिक्चर को एक ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने ये वाली पिक्चर को ओपन कर लिया है, आप देख सकते हैं मेरी पिक्चर यहाँ पे आ गई है। अब मैं इसको अकॉर्डिंग टू फ्रेम मैं इसको बढ़ा लेता हूँ। मैंने बढ़ा लिया और इसको एंटर कर दिया। एंटर करने के बाद इसको मैंने रिसाइज कर दिया लेयर को, और अब मैं इसको कलर करेक्शन वगैरह जो करना चाहूँ मैं वो कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने कर दिया कलर करेक्शन वगैरह, ये सब कर दिया। थोड़ा सा लाइट भी बढ़ा देते हैं हम लोग यहाँ से, ये मैंने थोड़ी सी लाइट बढ़ा दी, ओके कर दिया, ये हो गया है। अब मैं इसको सेव करूँगा।
फाइल पे जाएंगे हम लोग, फाइल पे सेव और सेव एस दिया हुआ है, आपको सेव दबाना है, सेव एस नहीं दबाना, ठीक है गाइस। सेव पे जैसे आपने क्लिक किया तो आपकी जो ये वाली इमेज है ना, ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट में जाके सेव हो जाएगी। ये सेव हो चुकी है। मैं अब इसको यहाँ से बंद कर देता हूँ। बंद करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी जो इमेज है वो फ्रेम्स के अंदर से आ चुकी है, जो कि बहुत ही यूनिक इफेक्ट दे रहा है। अब आपको यहाँ पे बैकग्राउंड भी चेंज करना होगा। अगर बैकग्राउंड चेंज करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लेयर बैकग्राउंड का, इस लेयर के ऊपर आपको बैकग्राउंड चेंज करना है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से डिसेबल कर देते हैं, अपना हम लोग खुद का बैकग्राउंड डालेंगे। एक फ़ोटो को ओपन करते हैं हम लोग, यही वाली फ़ोटो को ओपन करेंगे डायरेक्टली। फिर से ये थी मेरी फ़ोटो, मैंने इसको ओपन कर ली है। ओपन करने के बाद जो भी मुझे कलर करेक्शन करना था वो फिर से मैंने कर दिया। करने के बाद मैंने इस फोटो को किया कंट्रोल ए, फिर कर दिया कंट्रोल एक्स, फिर कर दिया कंट्रोल डब्ल्यू। कंट्रोल ए से सेलेक्ट हो गया, control W sorry control A से सेलेक्ट हो गया, कंट्रोल एक्स से कट हो गया और कंट्रोल डब्ल्यू से बंद हो गया। अब मेरा यहाँ पे जो लेयर है बैकग्राउंड का, बैकग्राउंड के लेयर पे मैंने क्लिक किया और कंट्रोल वी कर दिया अपने कीबोर्ड से। कंट्रोल वी करने से मेरा जो इमेज थी वो यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी इमेज यहाँ पे पीछे आ चुकी है। अब मैं कंट्रोल टी कर लेता हूँ और इसको मैं बढ़ा देता हूँ ऐसे करके, मैंने बढ़ा दिया। अब मैं इसको ब्लर करूँगा और ये मैंने कंट्रोल टी किया, बी किया और यहाँ से इसको ब्लर कर देते हैं और ज़्यादा, ये मैंने ब्लर कर दिया, ठीक है। ये ऐसे कर दिया। अगर ब्लैक एंड वाइट करना चाहें तो ब्लैक एंड वाइट भी कर सकते हैं हम लोग इसको। मैं आपको ब्लैक एंड वाइट करके दिखाता हूँ। ये मैंने ब्लैक एंड वाइट कर दिया। आपको जैसा अच्छा लग रहा है वैसा आप इसको कर सकते हैं, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है और बहुत ही अमेजिंग इफेक्ट है। आप इसको यूज़ कर सकते हैं एल्बम के बैक कवर के साथ, या तो ग्रीटिंग कार्ड वगैरह के साथ, या तो फिर अगर आप अगर आपको अपनी खुद की पिक्चर लगानी है तो बहुत बड़े साइज में इसको ऐसे बना के अपने घर के अंदर लगा सकते हैं, या फिर गिफ्ट भी कर सकते हैं। गाइस अगर आप लोग को ये अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। लाइक करने में कुछ नहीं जाता, प्लीज़ एक लाइक जरूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon आप जरूर दबाएं। अगर आप मेरे साथ सोशल मीडिया में जुड़ना चाहते हैं तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन एरिया में मैं अपना सोशल मीडिया का लिंक दूंगा, जैसे कि WhatsApp group, Telegram group, Instagram group और फेसबुक का पेज। तो चारों सोशल मीडिया को आप फॉलो करें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो की notification और आने वाले मेरे पोस्ट की notification आपको सही टाइम पे मिल जाएगी, जिससे कि आपको बेनिफिट होता रहेगा। अगर आप मेरे सेकंड चैनल के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन एरिया में मेरे सेकंड चैनल का लिंक मिलेगा, जिसका नाम रोज़ एडिटर है। उस चैनल पे भी आप विजिट करें, उस चैनल को भी सब्सक्राइब करके bell icon आप जरूर दबाएं और वहाँ के भी वीडियो से आप बेनिफिट ले सकते हैं। वहाँ के भी वीडियो में प्लीज़ लाइक जरूर आप करें। तो I hope guys आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें, कमेंट जरूर करें। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पे।
I hope you guys enjoyed the video. If you really did, do not forget to like, comment, share, and of course subscribe to my channel. Thank you so much guys for watching. Love you guys. Mwah. <laughs>